Good afternoon everyone. Uh, just a quick recap. Uh, अभी हम कहाँ पर हैं? हमसे किसी ने पूछा हम कहाँ हैं अभी। हमने शुरू किया था अकाउंटिंग, मैंने आपको फर्स्ट डे बताया था ना, there are so many topics. अब जब मैं नेक्स्ट आऊंगा तो मैं फाइनेंस एस्पेक्ट करवाऊंगा। अभी मैंने आपको अकाउंटिंग एस्पेक्ट कराया है, कुछ दिन हम ऑनलाइन कराएंगे आपको अकाउंटिंग एस्पेक्ट्स का कुछ कुछ और टॉपिक्स, राइट। सो हम लोगों ने, अगर आप अपना किताब देखेंगे, हम लोग 9 to chapter 14, this is our focus. तो chapter 9 is all about introduction, accounting concepts, annual reports, financial statements में क्या-क्या आता है, IFRS, right, International Accounting Standard Board, directors report, auditors report, इन सब चीजों के बारे में चैप्टर 9 डिस्कस करता है। काफी डिस्कशंस हमने किया है, फॉर डिटेल डिस्कशंस आप हमारा रिकॉर्डेड लेक्चर, अ, लास्ट बैच का देख सकते हैं। उसके बाद हमने आपको सीधा, मैं आपको लेकर गया Financial स्टेटमेंट प्रिपरेशन में, PL balance sheet, that's chapter 10। Chapter 10 is, uh, financial statement preparation. फिर हमने डेप्रिसिएशन के बारे में बात किया, रिवैल्यूएशन के बारे में बात किया, that's chapter 11। Chapters number इधर उधर हुए होंगे, I don't know, right. We are yet to discuss some consolidation, banking, insurance company account that I will deal with you, no worries. और सीधा अपन Financial स्टेटमेंट्स अभी आ गए रेशियो एनालिसिस में, that is chapter 13 and 14 I guess, as per new material और 14 15 जो भी है। सो अपन अभी 9 टू 14 15 के बीच में ही अकाउंटिंग वाला पार्टी कर रहे हैं, Financial स्टेटमेंट प्रिपरेशन, उसके बेसिस पर अपन अभी रेशियो एनालिसिस का बात कर रहे हैं। तो उसमें भी काफी सारा रेशियो एनालिसिस मैंने आपको करवाया है, राइट। तो सबसे पहले मैंने आपको रेशियो क्या बताया था, it's a relationship between two financial numbers, right, बताया था, याद है? जो भी हमारा रेशियो आता है उसको अपन इंडस्ट्री एवरेज के साथ, अपना लास्ट ईयर, अपना कॉम्पिटिटर इकोनॉमी के साथ कंपेयर करेंगे। मेरा जीपी परसेंटेज है 30, इंडस्ट्री का है 40, मेरा जीपी परसेंटेज है थर्टी, इंडस्ट्री का है चालीस। इसका मतलब my cost of sales is seventy percent, industry का फोर्टी फिफ्टी, इंडस्ट्री का कॉस्ट ऑफ सेल्स कम है। ऐसा हो सकता है कुछ कुछ केसेस में, ये मैं एनालिसिस का बात बता रहा हूं कि maybe I am I am giving better quality and better quality comes with a cost. Quality चीज कभी भी फ्री में नहीं आती है। हमारा जो कॉस्ट ऑफ प्रोवाइडिंग सर्विस है, जैसे मैं तो सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं ना, हमारा cost of providing service is more than industry, is more than industry. Mock checking बोल लो, डैशबोर्ड बोल लो, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बोल लो, हमारा cost of providing service is more. One to one mentoring, question answer forum, test bank, we never try to optimize या मिनिमाइज। ऑप्टिमाइजेशन हम कुछ कुछ केसेस में करते भी है, बट मिनिमाइजेशन कॉन्सेप्ट में हम नहीं है। Cost minimum with better quality not possible. तब हमको काफी सारा सर्विसेज डिनाई करना पड़ेगा स्टूडेंट्स को। तब it will be only Praveen sir sitting in a non AC classroom teaching hundred of students at a time, then my GP can be 90%. एक स्टूडेंट यहीं का बोल रहा है कि मैं ऑनलाइन आऊंगा, मेरा हमसे फीस कम ले लीजिए। हमारा तो एक एस्टिमेशन है ना, हमने सेटअप भी वैसा ही किया है। अब आप ऑनलाइन करो, इसमें मैं क्या करूं? ये बिजली बिल जो आ रहा है ये तो बोलेगा नहीं, यहाँ पांच बैठे हैं तो भी उतना ही बिजली बिल आना है, पंद्रह बैठेंगे तो भी उतना ही आना है, बीस बैठेंगे तो भी उतना ही बिजली बिल आना है। तो हमने तो कॉस्ट पकड़ के प्राइसिंग किया है ना। हालांकि ये महंगा शहर है, यहाँ ज्यादा होना चाहिए था फीस, लेकिन हमने नहीं बढ़ाया।
आगे भी नहीं बढ़ाएंगे, चिंता मत करो। कॉस्ट का बहुत बड़ा रोल होता है प्राइसिंग में, आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। सर आप क्या बात करते हैं, हम लोग इंश्योरेंस प्रीमियम निकालने वाले हैं, आप हम लोग ऐसा बकवास चीज मत बताइए, कोई लेना देना ही नहीं है आपका बातचीत से, इलॉजिकल आप बात कर रहे हैं। इंश्योरेंस प्रोडक्ट बनाएगा कौन? कौन बनाएगा इंश्योरेंस प्रोडक्ट? आप लोग ही बनाएंगे। सारा ज्ञान आप लोग में कुट कुट के भरा हुआ है। हाँ, प्रीमियम इंश्योरेंस प्रोडक्ट आप बनाएंगे, इतना रुपया पॉलिसी का इतना रुपया प्रीमियम होना चाहिए, कौन बताएगा? आप लोग बताएगा। तो कहीं ना कहीं आप लोग प्राइसिंग कर रहे हैं, तो अगर आप लोग को कॉस्टिंग के बारे में आइडिया नहीं रहा तो आप प्राइसिंग कर पाइएगा क्या? तो आपको क्या होगा, मुझ जैसा चार्टर्ड अकाउंटेंट हायर करना पड़ेगा प्राइसिंग करने के लिए। थोड़ा प्रोबेबिलिटी में आप लोग तेज हो सकते हैं, बट प्राइसिंग में आप हमसे नहीं आगे जा पाएंगे। ये कोर्स में आपको सब चीज सिखा रहा है। पहले तो सिलेबस में कॉस्टिंग बोल के टॉपिक्स भी था, धीरे धीरे लोग उसको कर्टेल कर दे रहे हैं। तो जीपी से हमारे को कॉस्टिंग के बारे में पूरा आइडिया लग जाएगा, राइट? तो ratio analysis is very important. तो मैंने आपको बताया absolute figure is meaningless, absolute figure से कोई लेना देना नहीं अपन को। उसके बाद मैंने आपको बोला रिलेटिव फिगर निकालेंगे, one figure in relation to another, लेकिन उसका भी कुछ हद तक फायदा नहीं है जब तक आप उसको कंपनी का लास्ट ईयर या कॉम्पिटिटर या इंडस्ट्री एवरेज या इकोनॉमी से कंपेयर नहीं कर लेते हैं। फिर मैंने आपको टाइप ऑफ रेशियोज बताया, profitability ratios, liquidity ratio, activity ratio, solvency ratio. Profitability ratio दो टाइप से होता है, in relation to sales, in relation to investments. In relation to sales होगा तो डिनोमिनेटर में सेल्स होगा, खत्म कहानी वहीं पे, गेम ओवर। जहां इन रिलेशन टू सेल्स हुआ डिनोमिनेटर में सेल्स होगा। In relation to investment, return on capital employed generally before tax ही होता है मैक्सिमम केसेस में। सेकंड फार्मूला बहुत रेयर यूज होता है। अगेन जब आप रेशियो निकालते हैं ना तो आपने क्या अजम्पशन लिया ये भी आपको बताना पड़ेगा।
और रिटर्न ऑन इक्विटी। अगर मान लो प्रेफरेंस शेयर होल्डर नहीं है, अगर मान लो प्रेफरेंस शेयर होल्डर नहीं है तो क्या होगा, कोई बता सकता है? नेट प्रॉफिट बाय इक्विटी हो जाएगा, क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड जीरो है, मतलब परफेक्ट नेट प्रॉफिट हो गया ना। अरे हमारे प्रेफरेंस शेयर होल्डर नहीं है तो प्रेफरेंस डिविडेंड भी नहीं है, तो जो हमारा नेट प्रॉफिट है वही हमारा इक्विटी हो जाएगा। बोलना दोस्त, सिलिकॉन ला रहे हो ना? ये औजार छोड़ के जाना क्योंकि दो तीन जगह कराना है मेरे को।
काम करना वो करना है, ठीक है, है कि नहीं?
राइट। तो हमने प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज आपको बताया था। अभी मैं आपको एक एनालिसिस दिखा रहा हूं। सपोज एक आदमी है, एक कंपनी है, कंपनी ए, ये कह रहा है हमने टू करोड़ कमाया है, और एक है कंपनी बी, ये कह रहा है हम पांच करोड़ कमाया है। कौन बड़ा हुआ भाई? कौन बड़ा हुआ? देख के तो भाई बी बड़ा लग रहा है हमें, हाँ या ना? देख के कौन बड़ा लग रहा है? बी बड़ा लग रहा है। चलो आओ देखते हैं। सेल्स टेन सी आर, हंड्रेड सी आर, इसको फिफ्टी कर लो यार, ठीक है। अब बताओ कौन बढ़िया है? कंपनी ए का मार्जिन अच्छा है ना? तो अगर मैं ग्रॉस मार्जिन की बात करूँ तो मैंने आपको खाली नेट प्रॉफिट दिया था, नेट प्रॉफिट में आप बी बड़ा बोल रहे थे, अभी आप बोल रहे हो ए बड़ा। सोच लेना भाई, बड़ा कौन भाई? ठीक है, ग्रॉस मार्जिन परसेंटेज इधर आएगा ट्वेंटी परसेंट, इधर आ रहा है टेन परसेंट, ठीक है। चलो कैपिटल एम्प्लॉयड, ठीक है। तो अब मेरे को बताओ कौन अपना एसेट्स को अच्छे से यूज कर पा रहा है? आप मेरा मीनिंग समझ रहे हो मैं क्या पूछ रहा हूं आपको? Who is making its assets work faster? एक let us, let us suppose मेरे पास एक गाड़ी है, स्विफ्ट डिजायर, मैं भाड़े पे चलाता हूं। मैं गाड़ी को जितना ज्यादा चलाऊंगा मेरे को आमदनी उतनी ज्यादा आएगी ना, यस और नो? एक बंदा है जो दो घंटा चला के छोड़ देता है, उसका उतना रोटेशन होगा क्या? बोलो, नहीं होगा ना। और एक है जो डेली चला रहा है, आठ आठ घंटे नौ नौ घंटे। भैया हमने एसेट्स खरीदा है, उसको आप इफेक्टिवली यूज करो। सर ने कहा आठ कंप्यूटर ले लो, सर ने कहा आठ कंप्यूटर ले लो। मैं बोला आठ कंप्यूटर का क्या करेगा भाई? बैठाने के लिए पांच स्टाफ, एक तूने अगर मैं जनरल मैनेजर भी रख दिया तो यहां बैठेगा छह, आठ कंप्यूटर का क्या करेगा? वो भी आज थोड़ी रख रहे हैं सबको, धीरे धीरे होगा। तो हमने पैसे तो लगा देता मैं, आज मैं चाहता तो मैं क्या करता, इससे बड़ा क्लासरूम बना लेता, मेरे को और ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़ता। कैलकाटा में हमारे पास जो क्लासरूम है उसके बैठते हैं।
হ্যাঁ হ্যাঁ হ্যাঁ।
पार्थो सरकार আপনার আওয়াজ আসছে। 80 स्टूडेंट्स की कैपेसिटी है, 5 बच्चे भी नहीं आते हैं, सब ऑनलाइन एंड रिकॉर्डेड। वो इन्वेस्टमेंट अब मेरे को लग रहा है वेस्ट है मेरे लिए, वेस्ट। अभी मैं, मैं चाहूं तो वहां का 50% जगह मैं किसी को भाड़े पे देके मैं अच्छा खासा रेंट उठा सकता हूं। एक्चुअल में बड़ा जगह, एक एक रूम में दो दो एसी लगा हुआ है, काम वाली बाई आएगी वो भी सफाई का ज्यादा पैसा मांगेगी, कॉस्ट हर जगह है बेटा। तो वो मेरा वहां पे एसेट्स का इफेक्टिवनेस उतना ज्यादा नहीं है। तो आप जब कोई भी चीज इन्वेस्ट करते हो तो आपको देखना है आपका रोटेशन क्या हो रहा है। कुछ का वाला का रोटेशन डेली है, जो मैंने आपको बताया था ना, नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल ड्यूरेशन। तो 5 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करके मैंने 10 करोड़ का सेल्स जनरेट किया है। It means I am doing a rotation of twice. और company B is rotating its money 5 times, 5 times, 5 times. मैं आपको प्रूफ कर दूंगा, despite having low profit margin, company B is better for its investors. आप समझ रहे हैं हम लोग कैसे कमा रहे हैं? Are you getting how we are earning? Quality. याद है मैंने आपको Financial स्टेटमेंट्स बताते वक्त इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग में आपको बता रहा था, वो वाले क्लासरूम में मैंने आपको बताया कि आका-, आ, Financial परफॉर्मेंस तो नेसेसरी होता है, उसके साथ सोशो इकोनॉमिक एनवायरमेंटल रिपोर्टिंग भी करनी पड़ती है आपको, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। उसमें मैंने आपको एक बैलेंस स्कोर कार्ड का कॉन्सेप्ट बताया था जिसमें 4 पर्सपेक्टिव होते हैं, ट्रेनिंग, एफिशिएंसी। उसके बाद मैंने आपको बताया था इंटरनल बिजनेस प्रोसेस ऑटोमेशन। उसके बाद मैंने आपको बताया क्वालिटी, क्वालिटी अच्छा रहेगा तो कस्टमर अपने आप आएगा, आपको रिपीटेड ऑर्डर्स मिलेंगे। मैं मानता हूं मेरा कॉस्ट ऑफ सेल्स ज्यादा है, मेरा ग्रॉस मार्जिन कम है, बट मार्केट का 70-80% स्टूडेंट्स आर स्टडिंग फ्रॉम अस। होलसेलर का मार्जिन कम रहता है लेकिन उसका वॉल्यूम ज्यादा रहता है। रिटेलर का मार्जिन ज्यादा रहता है लेकिन उसका वॉल्यूम कम रहता है। It's all together different ball game, no one can understand. अब वक्त इतना आगे बढ़ चुका है, हम इतने आगे बढ़ चुके हैं, now no one can match our quality. I have 10 more things in pipeline which is going to come in another 6 months, जिन लोगों को सुनना सोचा ही नहीं है। जितना दिन लोग मेरी बराबरी करेंगे मैं और आगे चला जाऊंगा। सो टेक्नोलॉजी, ऑटोमेशन, ये सब चीज में इन्वेस्टमेंट करना है। खाली कमाई के बारे में सोचेंगे तो नहीं होगा। हम, हम लोग कभी भी कमाई के बारे में नहीं सोचते, never, we never think of profits, तो अपने आप आएगा। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे एसेट टर्नओवर, ये मैं आपको एक्टिविटी रेशियोज भी डिस्कस हो जाएगा यहाँ पे हमारा, that is, uh, sales by capital employed 2 times, 5 times, ठीक है। Return on equity basically is a multiplication of gross margin with asset turnover. ध्यान से देखना, या सॉरी नेट मार्जिन, ये मैंने गलत लिख दिया, एक सेकेंड, नेट प्रॉफिट लिखा था ना, तो नेट मार्जिन होगा ये, net margin into asset turnover.
तो twenty into two is forty percent, ten into five is, अब कौन बड़ा, किसका शेयर होल्डर लोग खुश रहेगा? बी का। सर रिटर्न ऑन इक्विटी का आपने फॉर्मूला बताया था, net profit per face by equity, right? Per face by equity बोला था ना आपने। एक बार अज्यूम करते हैं डिबेंचर भी नहीं है, तो जो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो इक्विटी हो गया, कैपिटल एम्प्लॉयड इक्विटी हो गया ना भैया। तो नेट मार्जिन का डिनोमिनेटर में सेल्स है और एसेट टर्नओवर का न्यूमरेटर में सेल्स है, दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो सेल्स सेल्स कट जाएगा, बचेगा क्या? Net profit by equity. तो आप रिटर्न ऑन इक्विटी डायरेक्टली भी निकाल सकते थे। देखो टू करोड़ बाई फाइव करोड़ फोर्टी परसेंट आएगा, फाइव करोड़ बाई टेन करोड़ देखो फिफ्टी परसेंट आएगा। नहीं तो आप ग्रॉस मार्जिन और एसेट टर्नओवर निकाल के दोनों को मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं। तो return of return on equity depends upon two things. Return on equity दो चीज के बारे में चलता है, ठीक है, is it fine? Margin कम है, टर्नओवर ज्यादा है, जीत जाऊंगा, और दोनों ही अच्छा है तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। So if you are weak on one, strong on another, perfect competition asset turnover पे जिंदा है। प्राइसेस आर कॉम्पिटिटिव, लोग जितने ज्यादा वॉल्यूम, होलसेल बिजनेस।
I guess ये एनालिसिस ठीक है, लेट्स मूव अहेड देन, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा एनालिसिस मैंने आपको बताया है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा रेशियोज कितना इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ा ड्रॉबैक रेशियो का मालूम है क्या है? ये जितना भी डेटा है ना, ये पास्ट डेटा होता है। रिमेंबर, अप्रैल में साल, मार्च में साल खत्म हो रहा है, अप्रैल में जून फाइनलाइजेशन में लगता है, जुलाई अगस्त ऑडिट करता है, सितंबर में एनुअल जनरल मीटिंग हो रहा है, तो स्टेक होल्डर्स को कम्युनिकेट कब हो रहा है? सितंबर में। मार्च वाला डेटा आप सितंबर में कम्युनिकेट करें, तो जो भी रेशियोज है वो मार्च छह महीना पुराना डेटा पे निकाला हुआ है, तो आउट ऑफ डेट हो गया ना। चलो, सो प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज मैंने बता दिया, और भी बहुत सारे रेशियोज होते हैं, अर्निंग पर शेयर होता है, राइट, वो अपन बात कर लेंगे, राइट। जैसे हमारा अर्निंग पर शेयर पे हमारा अलग से एक वीडियो है, मैं शेयर कर दूँगा, राइट। सो इट इज, uh, ठीक है, इसमें एक होता है बेसिक अर्निंग पर शेयर, एक होता है डाइल्यूटेड, वो हमारा अलग से एक वीडियो है, उसमें आप लोग को दिख जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Let us move ahead with more ratios. Now we'll talk about liquidity ratios, very important. हम लोग बात करने वाले हैं अब लिक्विडिटी रेशियो। एक होता है हमारा current ratio, that is current asset by current liabilities, right. जैसे अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो हमारे पास करंट एसेट में क्या क्या है, इन्वेंट्री कितना है, लास्ट क्वेश्चन का बताओ जो हमने किया था, बैलेंस शीट देख के बताओगे ना। 675, ट्रेड रिसीवेबल 9072, बैंक 11340 और प्रीपेड था 10, कितना आ रहा है 21, ठीक है। करंट लायबिलिटी में क्या क्या बताओ, ट्रेड पेबल हाँ 1789 ना, टोटल मिला के 1789 है, और टैक्स कितना आ रहा है 8823, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में अगर आप देखोगे 21097 बाई 8823 कितना आ रहा है?
Two point three nine.
India में ना स्टैंडर्ड करंट रेशियो 2 माना जाता है। आपको लिक्विडिटी मेंटेन करना है, बट इतना ज्यादा लिक्विडिटी मेंटेन करके क्या फायदा है? This is over investment in current asset. 5 lakh रुपया मैंने मेरे अलमारी में रख दिया तिजोरी के अंदर, और उसको मैंने 6 महीने की छुट्टियों पे भेज दी, मतलब लॉक करके मैंने रख दिया। अब वो 6 महीना सोया हुआ है, अंदर से बोल रहा है क्या आराम वाला जिंदगी है, मुझे कोई निक-, नहीं निकाल रहा, नहीं तो मैं एक हाथ से दूसरे हाथ जाते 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 मैं थक जाता हूँ। होता है ना ऐसा? पैसा आज हमारे जेब में, हम निकाल कर किसी और को देंगे, वो फिर किसी और को देगा, राइट? यस और नो? तो पैसा को अगर हमने अलमारी में रख दिया हुआ, कोई गर्मी नहीं लग रही, कोई ठंड नहीं लग रही, टेम्परेचर सही है, मैं यहीं रहना चाहता हूं। पैसा को अगर खटाओगे नहीं तो पैसा पैसा बना के नहीं देगा। इंसान खटता है ना तो जाके वो कमा के लाता है, वैसे पैसे को भी खटाना पड़ता है तब जाके वो कमाई देगा आपको। कैसे खटाएंगे सर पैसा को? पैसा को तिजोरी से निकाल कर बैंक में जमा कर कर किसी बिजनेस में लगाएंगे, या हम लोग बैंक में एफडी करेंगे, तब जाके पैसा खटेगा ना। पैसा को अगर आराम दे दोगे तो बस पैसा तो खत्म हो गया फिर। उसी प्रकार अगर आप ज्यादा करंट एसेट, करंट एसेट रखता क्यों है? जिससे कि आपका करंट लायबिलिटी पे ऑफ हो जाए। आपकी करंट लायबिलिटी 8823 है, आपने 21,000 का करंट एसेट मेंटेन करके रखा, कोई पॉइंट ही नहीं है।
इतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट का दरकार ही नहीं है, कम इन्वेस्टमेंट में भी धंधा होता है। अच्छा, अभी अपन निकालेंगे क्विक रेशियो, राइट। करंट एसेट्स होता है करंट लायबिलिटी को चुकाने के लिए। आज स्टॉक, स्टॉक पहले बिकेगा उसके बाद पैसा आएगा, स्टॉक पहले बिकेगा उसके बाद पैसा आएगा, तो इसे चुका नहीं सकेंगे अपनी करंट करंट लायबिलिटी को। अगर आज इमीडिएटली सपोज कोई आज ही खड़ा हो जाए मेरे सर पे, मुझे पैसा आज के आज चाहिए, क्या करूँगा? बोलना भाई, क्या करूँगा? कर पाऊँगा? नहीं ना, आज तो कैश नहीं देगा ये। हाँ, डेटर आज के आज कैश दे देगा। सर डेटर भी कहेगा मुझे दस दिन बाद दूँगा, दस दिन बाद दूँगा, दस दिन बाद दूँगा, मैं उसको लालच दे दूँगा हल्का सा। क्या लालच? Two by ten net thirty, मैं उसको लालच दे रहा हूँ, two by ten net thirty, फटाक से पैसा पकड़ा देगा वो। ये मैंने credit policy two by ten net thirty का मतलब होता है नॉर्मली आप तीस दिन में पैसा देते हैं, आप मुझे दस दिन में दीजिए, मैं आपको दो टका का डिस्काउंट दूँगा। Two by ten net thirty, two by ten net thirty का मतलब क्या है? Normal the credit period is thirty days, if you pay us within ten days I will give you two percent cash discount, prompt realisation के लिए। Debtor is one step away, debtor is One step away. Stock is two step away from cash. Bank already realized है। Prepaid. Prepaid can never be converted into cash. आज मैंने इस महीने का भाड़ा एडवांस में दिया है, अगर मैं ड्यूरिंग द मंथ छोड़ता हूं तो क्या मेरा वो भाड़ा वापस आएगा? नहीं आने वाला। लैंडलॉर्ड को दिया हुआ कुछ भी पैसा वापस नहीं आता है। राइट? सो कहने का मतलब जब अपन क्विक रेशियो का बात करेंगे ना, करंट एसेट से अपन स्टॉक हटा देंगे और प्रीपेड एक्सपेंसेस हटा देंगे, डिवाइडेड बाय करंट लायबिलिटी। या एक और फॉर्मूला है इसका, we have another formula, PR plus bank by current liability. Right? तो अगर अपन देखें ट्रेड रिसीवेबल 9072 तुमने कहा, बोलो ना भाई, और 11340 तुमने कहा बैंक, तो क्विक रेशियो कितना आएगा? 9072 प्लस 11340 बाई करंट लायबिलिटी। सही है मैडम? कितना आ रहा है? करंट लायबिलिटी लिख लो ना, 8823। कितना आ रहा है दोस्त? 2 पॉइंट, बहुत ज्यादा है। अरे भैया पैसा उतना ही तो चाहिए ना जितना क्रेडिटर है।
ये तो एकदम से एकदम फास्ट वाला हो गया। तो साफ समझ में आ रहा है आपका quick ratio less than one नहीं होना चाहिए। लेस देन वन होते ही ना क्रेडिटर पैनिक करता है, उसको प्रोटेक्शन फील नहीं होता है। तो अगर आपका स्टेडी प्रॉफिट्स है ना, कैश फ्लोज कंसिस्टेंट है आपका, तो आपका स्मॉल करंट रेशियो में भी काम हो जाएगा, स्मॉल क्विक रेशियो में भी काम हो जाएगा। Obviously it has to be more than one, लेकिन बहुत ज्यादा अगर वोलेटिलिटी आपका प्रॉफिट्स में तो आपको करंट रेशियो थोड़ा ज्यादा मेंटेन करना पड़ेगा। आप समझ रहे हैं मैं आपको क्या बोल रहा हूं? हाँ चलिए, ये भी बहुत बड़ा स्टडी है, working capital management itself is a subject. और डिस्कस करेंगे टाइम टू टाइम, चिंता मत करो। अभी जैसे मैं खाली आपको फिलर्स दे रहा हूं। मैंने क्या बोला था, जितना भी टर्नओवर होगा सब में सेल्स ऊपर रहेगा। मैं गलत लिख रहा हूं अभी, हाँ आप लोग मेरे को टोकना बाद में। मैंने गलत लिखा, ठीक है। Trade receivable turnover ratio, sales by trade receivable, trade payable turnover ratio, that is sales by trade payable.
ठीक है, अब इसमें समस्या क्या मैं आपको बताता हूं। समस्या क्या है, ये इसमें कंसिस्टेंसी नहीं आ रही है। सर इन्वेंट्री कॉस्ट पे होता है, इन्वेंट्री किस पे होता है? तो डिनोमिनेटर जब कॉस्ट है तो न्यूमरेटर भी कॉस्ट होना चाहिए, बट न्यूमरेटर में आपने सेल्स ले लिया, तो इसीलिए अपन क्या करते हैं, यहां पे सेल्स नहीं लेके अपन कॉस्ट ऑफ सेल्स लेंगे। जो मैंने आपको एसेट टर्नओवर बताया था ना, वो हमारा इंडिविजुअल ओवरऑल था, कंपनी में टोटल इतना पैसा लगा हुआ, हमारा सेल्स इतना है, तो जितना इन्वेस्टमेंट हुआ उसका दुगना सेल हुआ है, उसका पांच गुना सेल हुआ है। हजारों करोड़ की कंपनी है, पांच हजार करोड़ सेल्स है मेरा, पांच हजार करोड़, फाइव थाउजेंड करोड़, तो फाइव थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट है क्या? आजकल तो कंस्ट्रक्शन कंपनी भी उतना इन्वेस्टमेंट नहीं करती है। एक डेमो फ्लैट बनाएगी, चमचमाता हुआ फर्नीचर लगाएगी, उसमें इटालियन मार्बल लगाएगी, लाइट लगाएगी, एकदम चकचक करेगा एकदम। सर देखिए ये ऐसे बनने वाला है, यहाँ पे ऐसे गार्डन बनेगा, यहाँ पे बास्केटबॉल कोर्ट बनेगा, इधर में क्रिकेट मैदान बनेगा, ये आपका क्लब हॉल, कम्युनिटी हॉल, यहाँ पे आप अपना थ्री डी शो देख सकते हैं, मूवी थिएटर बनेगा, ये बनेगा, स्काई वॉक बनेगा, ऐसे करके पूरा डेमो रेडी करता है।
और दस परसेंट पैसा एडवांस में ले लेता है। उसके बाद वो लोग जमीन का काम चालू करता है, फिर जमीन का काम हो जाएगा, फिर और दस परसेंट ले लेगा। भैया पहले लोग लगा कर धंधा करते थे, आजकल लोग लगा कर धंधा नहीं करते हैं। Everyone has become smart. तो पांच हजार करोड़ का सेल है मेरा, तो मेरा जरूरी नहीं मेरा इन्वेस्टमेंट पांच हजार करोड़ का है। एक ठेले वाला बीस हजार का ठेला करता है, महीने के कितने हुए? छह लाख रुपया। साल का कितना हुआ? बहत्तर लाख रुपया। बहत्तर लाख रुपया मैं अपने जीवन में तो नहीं कमा पाऊंगा एक साल में। और उसमें कॉस्ट कितना है? कॉस्ट ऑफ प्रोवाइडिंग तीस परसेंट, बहुत ज्यादा अगर घी चीज डाल रहा है, अमूल बटर डाल रहा है तो फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट चल लो। इंपोर्टेड वेजिटेबल्स यूज हो रहे हैं भैया। मंडी में मिलती है पचास रुपए किलो, बाजार से लेने जाओ मतलब इस पार पचास रुपए किलो, इस पार से लोगे तो सौ रुपए किलो, फिफ्टी परसेंट का मार्जिन है। तो क्या अपने घर से वो सत्तर लाख रुपए इन्वेस्ट किया है क्या? He has invested only twenty thousand, उतना भी नहीं, ट्वेंटी थाउजेंड तो कमाता है वो, सेल होता है। इन्वेस्टमेंट उसका पांच से छह हजार है। पांच से छह हजार से सामग्री लाया, शाम को बीस हजार का सेल्स हो गया, ठीक है, प्रॉफिट घर ले जाता है, फिर पांच से छह हजार से वापस धंधा करता है, फिर बीस हजार आ जाते हैं शाम को। क्या कर रही हो? No need, let's all open up one ठेला मैन, वो भी टैक्स फ्री। भाई यहाँ कौन ना कहा क्या क्या आ जाते हैं लोग।
भैया देश तो हम चला रहे हैं, हाँ, और देश चलाने का बेड़ा जिसने लिया है उनको ये स्ट्रीट वेंडर चला रहे हैं, उनकी तो लगती है ना, पैसे तो देते ही हैं वो। तो कितना सरकारी खाते में जमा होता है, कितनी अपने पर्सनल बैंक में जमा होता है, तो भगवान को ही मालूम है। सबका भाड़ा है, कोई पांच हजार देता है, कोई दस हजार देता है, कोई दो हजार देता है। ऐसे थोड़ी ना सड़क पे ठेला लगाना दे देंगे किसी को भी, मंथली पैकेज है। रोटेशन, आप कितना रोटेट कर पा रहे हैं। डिनोमिनेटर कॉस्ट पे है, न्यूमरेटर भी कॉस्ट पे होगा। मैंने आपको जो बताया टोटल इन्वेस्टमेंट का क्या रोटेशन है, यहां पे individual item of current asset का रोटेशन के बारे में बात हो रहा है। Faster the better it is. नीचे ट्रेड रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो, इसमें क्रेडिट सेल्स आएगा क्योंकि कैश सेल्स का तो डेटर होता नहीं है, और ट्रेड पेएबल में सेल्स से कोई लेना देना नहीं है, परचेज से लेना देना है, तो यहां पर हम लिखेंगे क्रेडिट परचेज।
राइट? एवरेज हो सकता है, मैं तो जस्ट खाली आपको बता ही रहा हूं। सपोज करो हमारा सीओजीएस है दो लाख, कॉस्ट ऑफ सेल्स पूरे साल का दो लाख, और हमारे पास दस हजार का स्टॉक रहता है at any point of time. इसका मतलब क्या है, दस हजार का स्टॉक बिकता है फिर स्टॉक आता है, तो साल में हमने स्टॉक का कितना बार रोटेशन किया, बीस बार। अगर हमारा दो लाख का टोटल माल बिका और दस हजार का स्टॉक हमारे पास रहता है तो दस हजार का बिकता फिर आता, बिकता फिर आता, ऐसा बीस बार हुआ ना साल में। उधार के ऊपर उधारी दोगे क्या? कत्ते ही ना दूं। पहला बात तो उधारी जानता ही नहीं हूं मैं। सुकून का धंधा करो, जिंदगी छोटी सी है, खत्म कहानी। कब बुलावा आ जाए भगवान मालिक, टेंशन नहीं चाहिए। क्लियर? नो उधारी। ये सब इन्वेस्टमेंट की बात हो गई ना। एक बंदा क्या करता है मालूम है, ठेकेदार, दो लाख का कॉन्ट्रैक्ट है, लाख रुपए आपसे ले लेगा, सर हमें फिफ्टी परसेंट एडवांस कर दो। फिफ्टी परसेंट एडवांस तुमने कर दिया, फिफ्टी परसेंट जो तुमने एडवांस कर दिया वो तुमसे तुम्हारा माल तुम्हारा पैसा से वो रॉ मटेरियल ले आएगा। तुमने एडवांस कर दिया और रॉ मटेरियल ले आया, उसकी तो कोई लागत लगी ही नहीं। लेकिन कुछ कुछ स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट में कस्टमाइज जहां होता है ना, कस्टमाइजेशन का जहां कॉन्सेप्ट होता है, वो बिजनेस में इन्वेस्टमेंट बोल के कुछ नहीं होता। जैसे इंटीरियर डेकोर डिजाइनर्स, इनमें कुछ नहीं होता। वेडिंग प्लानर्स, आप पैसे दोगे वो सिंगर को बुक करेगा, आपने पैसे नहीं दिए वो बुक नहीं करेगा। तो कहेगा हमारे यहाँ नौकरी करते, कुछ नौकरी नहीं करता, टोपा दे रहा है।
स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट में हमें बनाकर रखना पड़ता है माल, वह हमारी लागत है। कस्टमाइजेशन में आप पैसा दो, बुटीक्स उनका सेटअप बड़ा रहता है, जहाँ वो ऑपरेट कर रहे हैं वहाँ उनका शॉप का रेंट ज्यादा होता है, ओवरहेड कॉस्ट ज्यादा है। बट मटेरियल में वो लोग एक एक सैंपल बना लिया है, लोग आएगा दिखाएगा, एडवांस देगा, उनके बेसिस पे माल बनकर आएगा। इन्वेंट्री दस हजार की, मैंने दो लाख का माल बेचा, मतलब बीस बार रोटेट हुआ है मेरा। Same is the case with debtor, उधार के ऊपर उधारी कोई नहीं देगा। आज तुम उधार क्लियर करोगे फिर मैं तुम्हें बेचूँगा। पाँच लाख का हमारा टोटल सेल हुआ है उधार में, और बीस हजार का हमारा डेटर है, आया ना, बीस हजार का हमारा डेटर है, तो मतलब पच्चीस बार हमने सेल किया है। बीस हजार का माल बेचा, पैसा आया, फिर बेचा, फिर पैसे ही तो होता है ना साइकिल। मैंने आपको बताया था normal operating cycle is what, from the date of cash invested to cash realised. और ये है कि हमने सामने वाले से उधार में लिया है, तो ये तो टर्नओवर रेशियो हो गया, बट ये इन डेज भी कैलकुलेट होता है। Inventory turnover in days 365 by inventory turnover ratio और inventory by cost of sales per day. इसका दो तरीका है, मतलब एक रोटेशन में कितना दिन लग रहा है।
Inventory by cost of sales per day,
Per day into
वो एक ही बात हो गया। ये देखो, इसको अपन ऐसे भी कर सकते हैं, inventory into 365 by cost of sales. तो कॉस्ट ऑफ सेल्स के नीचे डिवीजन ले आए तो इन्वेंट्री में मल्टीप्लाई हो गया ना वो, ठीक है। वैसे ही trade receivable turnover in days 365 by trade receivable turnover ratio, trade payable turnover in days.
ठीक है, अब इन तीनों में बहुत तगड़ा रिलेशन भी है। इसका मतलब है trade inventory turnover in days, मतलब इतना दिन लगेगा माल बिकने में, इतना दिन लगेगा माल बिक के पैसा आने में, बिक गया है लेकिन पैसा आने में इतना दिन लगेगा। और ये कि हमने सामने वाले का इतना दिन से पैसा रोक लिखा है, साठ दिन का उधारी था, सिक्सटी डेज। इन्वेंट्री पैंतालीस दिन, मतलब माल बन के बिकने में पैंतालीस दिन लगता है। इसमें भी अलग अलग कर सकता हूं मैं, रॉ मटेरियल का अलग, इन्वेंट्री तीन टाइप के होते हैं ना, raw material, W I P, finish goods. Raw material मतलब कितना दिन ये कच्चा पड़ा हुआ है, क्योंकि बहुत सारा रॉ मटेरियल को प्रिजर्व करना पड़ता है, उसके बाद ही वो प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज हो सकता है। किसके घर में अभी भी चक्की का आटा खाया जाता है? क्या होता है, गेहूं आप खरीद के लाते हैं, उसको चुगते हैं, चुगने के बाद उसको भिगोते हैं, भिगोने के बाद उसको सुखाते हैं, उसके बाद हम लोग उसको देते हैं पीसने के लिए, फिर वो हमें देता है। सही है ना प्रोसेस? कितना टाइम लगा? आठ से दस दिन लग जाता है। और अगर बारिश हो गई, गेम वहीं खत्म। So this is the process production का, रॉ मटेरियल प्रिजर्व करने का, उसके बाद फिर बिकता है। राशन की दुकान से गेहूं मिलता है, उसे फिर प्रोसेस होता है। तो पैंतालीस दिन लग गए हमें माल बनाकर बेचने में, और साठ दिन लगते हैं हमें पैसे उठाने में। एक सौ पांच दिन में एक साइकिल कंप्लीट हो पा रहा है। साल में कितना कर पाओगे? तीन, और चौथा का आधा आधा में पहुंचेंगे हम, मतलब लगभग साढ़े तीन साइकिल हम कर पाएंगे।
है ना? दोस्तों मैं अब आपसे पूछना चाहता हूं, हम इसको कम कैसे कर सकते हैं? ये जो 105 दिन लग रहा है, मैं एक मिनट में आया, आप मुझे बताओ कि इसको कम कैसे कर सकते हैं।
बताइए कैसे कम करेंगे? सबसे पहला बात तो trade receivable turnover period can be reduced by giving discount policy. एक तो डिस्काउंट पॉलिसी हो गया, ठीक है। अच्छा, for raw material purchase follow just in time approach, for production use better technology. आप बेटर टेक्नोलॉजी से भी काम कर सकते हैं। सेल्स पॉलिसी लेके आइए, buy two get one free या कुछ अट्रैक्टिव। तो ये जो साइकिल है ना 105 दिन का, आप इसको कम करके 40-45 में लेके आइए तो आप ज्यादा रोटेट कर पाएंगे साल में।
समझ पाए? हाँ, तो अगर कोई आपको पूछेगा ना ऑपरेटिंग साइकिल ड्यूरेशन, तो आप बोल देना inventory turnover in days plus trade receivable turnover in days minus. आप भी तो किसी का पैसा मार के रखे हैं। यहां पे आप बोल रहे कि आपका पैसा फंसा हुआ है 105 दिन तक। जिस दिन आपने इन्वेंट्री खरीदा क्या उस दिन आपने पैसे दे दिए? तो काउंटिंग वहां से नहीं होगी। काउंटिंग कहां से होगी? जहां से आपने पैसे दिए। तो जितना आपने एंजॉय किया वो वाला माइनस कर दो तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा cash invested to cash realised. अगर मैं खाली यहीं तक छोड़ दूं तो this is not cash invested. इसमें से मैं trade payable turnover in days जब माइनस करूंगा तब जाके आएगा cash invested to cash realised. जितना ड्यूरेशन कम होगा उतना आपके लिए अच्छा है। ज्यादा रोटेशन, सर आप पागल हो गए हैं, ज्यादा रोटेशन करने से ज्यादा प्रॉफिट होगा। 110% सही टका है ये। साल में 10 बार रोटेशन हो रहा है, हर रोटेशन के बाद में एक डोज ऑफ प्रॉफिट ऐड हो रहा है।
सौ रुपए लगाया आपने, एक सौ बीस आया, ट्वेंटी रुपीज। फिर आप चाहते हैं तो आप ट्वेंटी रुपीज को विड्रॉ कर लीजिए, अगेन आप सौ रुपया लगाइए, वापस एक सौ बीस आएगा। फिर बीस रुपया घर ले जाइए। अभी मैं आपको जो चीज बताने वाला आप सोच भी नहीं सक रहे हैं। मैंने सौ लगाया, मशीन को पैसा को मैंने काम पे लगाया, अलमारी से लगा के सौ लगाया, अलमारी से निकाल के मैंने सौ लगाया, सौ लगाया, एक सौ बीस आया। अब मैं ट्वेंटी को घर ले गया, रोज का खिटपिट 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 खर्चा के लिए पैसा चाहिए, ट्वेंटी घर पे दे दिया, वापस से मैंने सौ लगाया, फिर एक सौ बीस आया, फिर बीस घर में दे दिया। लोग कहां से कहां पहुंच गए, मैं वहीं का वहीं खड़ा हूं। मैं बोला इस बार तो झगड़ा हो ही जाए। मैंने सौ लगाया, आया एक सौ बीस, घर में नहीं दिया, रिटेन्ड प्रॉफिट, इसको बोलते हैं प्लाविंग बैक ऑफ प्रॉफिट। तो मैंने धंधे में कितना लगाया, एक सौ बीस। मैं धंधे में कितना लगाया, एक सौ बीस लगाया। अब ज्यादा माल आएगा उससे, ज्यादा बेचूंगा, ज्यादा माल आएगा तो ज्यादा बेचूंगा ना। रिटर्न में आया वन थर्टी, मजा आने लगा, मजा आने लगा। घर वाले पैसे मांग रहे हैं, कान बंद करके घर में जाता हूं, वापस से लगाया, डेढ़ सौ आ गया। धंधा बढ़े जा रहा है, ग्रोथ हुए जा रहा है। ऐसे ही ना ग्रोथ होता है, पैसा ऐसे तो मल्टीप्लाई होगा। तो जिस दिन आप पेमेंट कर रहे हो वहां से आपका इन्वेस्टमेंट माना जाएगा। सर मैंने उधार में माल खरीद लिया नब्बे दिन का, मैंने उधार में माल खरीद लिया नब्बे दिन का, तीस दिन बनाने में लगता है और पैंतालीस दिन में पैसा आ जाता है। ऐसा धंधा अगर है इस दुनिया में, इस धरती में, तो मेरे को बताओ, मैं करूंगा। मैंने उधार में माल ले लिया नब्बे दिन का, तीस दिन माल बनाने में लगा, पैंतालीस दिन में पैसे आ गए, पचहत्तर दिन में पैसे आ गए, पंद्रह दिन बैंक में रखूंगा, ब्याज खाऊंगा, फिर नब्बे दिन में क्रेडिटर को पैसे दूंगा। ऐसा नहीं होता। Creditor period is always less than debtor most of the cases में, तभी ना इन्वेस्टमेंट का बात आ रहा है।
Debtor turnover in days, debtor का क्रेडिट पीरियड हमेशा ज्यादा होता है क्रेडिटर क्रेडिट पीरियड से, तब ना इन्वेस्टमेंट की बात आ रही है। और पहला बार आपको कोई उधार में माल नहीं देगा, देगा भी तो आपको उतना वॉल्यूम में नहीं देगा, right. So thank you so much. काफी सारा वीडियोस दिया हुआ है, इसमें क्वेश्चंस भी हैं, आप लोग सॉल्व करिए and then we'll meet through online channel in 2-3 days, ठीक है। चलिए, next month again I will come and then we will have physical class at Delhi center, most probably October last week. Thank you.